Hello friends, स्वागत है आप सभी का ravi sir uk wale में। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं और आज की वीडियो uksssc की, जिसमें हम टेन प्लस टू और ग्रेजुएट लेवल के जो भी आपके एग्जाम है, जैसे समूह ग्राम विकास अधिकारी, VDO, VPDO और उत्तराखंड के जो प्रवक्ता के एग्जाम है, उन सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। आज हम उत्तराखंड के भूगोल के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें हम उत्तराखंड के प्रमुख जलप्रपात जो कि झरने, उत्तराखंड के Waterfall के बारे में हम जानकारी लेंगे, कितने Waterfall हैं उत्तराखंड में, हम सभी के बारे में यहाँ पर देखेंगे। तो आज हमारे यहाँ पर ये सोलहवीं क्लास है। इससे पहले मैंने यहाँ पर पंद्रह क्लास कर ली है उत्तराखंड की, जिसमें उत्तराखंड की नदियाँ, उत्तराखंड के भौगोलिक विस्तार और दर्रे, ग्लेशियर, ये सारी चीज़ें हमने उत्तराखंड के पढ़ ली हैं, प्रमुख ताले पढ़ ली हैं उत्तराखंड की। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उनको देख लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसके अलावा यहाँ पर एक हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की यहाँ पर सीरीज भी मेरी इसी चैनल पर चल रही है, जिसकी यहाँ पर दस बारह क्लास हो चुकी हैं, करीबन चार सौ के आसपास यहाँ पर क्वेश्चन मैंने उसमें डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने वो क्वेश्चन सीरीज़ नहीं देखी है तो आप उसको भी देखिएगा, तो आपको वहाँ से ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मैंने कुछ फ़ोटो लगा रखे हैं जो कि Waterfall की हैं। ये आपके जो सामने दिखाई दे रहा है ये पिथौरागढ़ का है, जिसका नाम है बिरथी Waterfall. और ये आपके सामने दूसरा Waterfall लगा रखा है, इसका नाम है कैम्पटी Waterfall. और ये है फिर टाइगर Waterfall. तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि Waterfall किस तरीके से दिखाई देते हैं। ये झरने होते हैं एक तरीके से और ऊंचाई से गिरते हैं, तो कोई इनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा भी नहीं होती है। लेकिन अगर देखा जाए तो जैसे टाइगर फॉल, इसकी ऊंचाई पचास मीटर मानी जाती है, तो पचास से साठ सत्तर ऐसी मीटर ऊंचाई से ये Waterfall होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखेंगे, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर से आप इसको डाउनलोड करेंगे पीडीएफ को। यहाँ पर अगर आप ravi sir uk wale Telegram में जाते हैं तो वहाँ पर आप फाइल से सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। तो यहाँ पर हम चलते हैं, पहला जो Waterfall है उत्तराखंड का वो है टाइगर Waterfall। टाइगर Waterfall कहाँ पर है, तो अगर ये पूछा जाएगा क्वेश्चन में तो आप बोलेंगे देहरादून जिला, और देहरादून ज़िले में भी ये है चकराता के पास, ठीक है। और चकराता के पास इसका जो ऊंचाई है वो पचास मीटर है। और स्थानीय भाषा में जो लोकल लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज में इसको किराऊ पचड़ और कैलू पचड़ के नाम से जाना जाता है। इतनी चीज़ें आपको टाइगर फॉल से ध्यान में रखनी है। इसके अलावा यहाँ पर टाइगर फॉल के बारे में नहीं पूछेगा। अगला हम चलते हैं सहस्त्रधारा।
सहस्त्रधारा कहाँ पर ये भी देख लेते हैं। और ये भी जो सहस्त्रधारा है Waterfall देहरादून के पास बाल्दी नदी के पास स्थित है, ठीक है। बाल्दी नदी देहरादून में स्थित है, तो उसी के पास में ये सहस्त्रधारा झरना स्थित है। और इस झरने की खासियत यह है कि इसमें बहुत सारे झरने प्रवाहित होते हैं और इनमें एक जो झरना है उसका जो पानी है वो गंधक युक्त माना जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से इसको सहस्त्रधारा बोलते हैं। एक इससे पहले वाली क्लास में मैंने जब गढ़वाल की तालें बताई थी तो उसमें हमने देखा था कि सहस्त्र ताल, तो सहस्त्र ताल है एक और ये है सहस्त्रधारा। सहस्त्रधारा जो है वो Waterfall है जो कि देहरादून के पास स्थित है। और जो सहस्त्र ताल है वो गढ़वाल का सबसे बड़ा और गहरा ताल है जो कि टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी पड़ेगी यहाँ पर। अब हम चलते हैं देहरादून में और कौन सी स्थित है Waterfall देख लेते हैं। भट्टा Waterfall, भट्टा Waterfall जो कि है मसूरी के पास, जो कि देहरादून ज़िले में स्थित है। फिर देखेंगे यहाँ पर हार्डी Waterfall जो कि मसूरी के पास में है और देहरादून डिस्ट्रिक्ट है। और इसके बाद देखेंगे यहाँ पर कैंपटी फॉल। कैंपटी फॉल की अगर बात करेंगे ये मसूरी में स्थित है, लेकिन अगर इसकी बात करेंगे तो ये टिहरी जनपद में आता है, ठीक है। तो बहुत से लोग यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं क्योंकि जो कैंपटी फॉल है वो मसूरी में है स्थित है, लेकिन मसूरी देहरादून में स्थित है, तो इसी वजह से लोग इसको कंफ्यूज करते हैं कि कैंपटी फॉल देहरादून में स्थित है, लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा वो टिहरी जनपद, क्योंकि मसूरी का कुछ हिस्सा टिहरी जनपद में भी स्थित है, तो इसी वजह से इसको हम टिहरी जनपद में मानते हैं, ठीक है। तो कैंपटी फॉल टिहरी जनपद में स्थित है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और ये यमुनोत्री मार्ग पर स्थित है, तो इसी वजह से ये जो फॉल है वो इम्पोर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू पूछा गया है, ठीक है। कैंपटी फॉल किस जनपद में स्थित है। अगला यहाँ पर देखेंगे आप तो भेलछड़ा जलप्रपात है यहाँ पर। तो भेलछड़ा जलप्रपात आप देखेंगे तो ये पिथौरागढ़ में जनपद में स्थित है और जो ये इसकी खासियत है ये नेपाल सीमा बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है। पिथौरागढ़ और नेपाल के जो बॉर्डर है वहाँ पर ये भेलछड़ा प्रपात स्थित है। अगला हम देखेंगे मुंशियारी। मुंशियारी जैसे कि आपको नाम से ही पता है, मुंशियारी जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है, इसी वजह से इसको मुंशियारी प्रपात हम इसको ईजिली याद कर सकते हैं। अगला देखेंगे यहाँ पर झरी झरीपानी प्रपात। झरीपानी प्रपात देहरादून में मसूरी के पास स्थित है। तो आपको यहाँ पर से देहरादून में कौन कौन से याद करने हैं। सबसे पहले टाइगर फॉल जो कि देहरादून में है, सहस्त्रधारा देहरादून में स्थित है, भट्टा फॉल, हार्डी फॉल और एक और है झरीपानी। ये कितने हैं तो ये सभी कहाँ पर हैं, देहरादून में स्थित हैं। उसके बाद आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर पिथौरागढ़ में कौन कौन से। पिथौरागढ़ में एक तो मुंशिया मुंशियारी प्रपात है एक, एक है भेलछड़ा प्रपात और एक है बिरथी प्रपात जो कि मुंशियारी में स्थित है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बिरथी प्रपात कहाँ है तो पिथौरागढ़ में मुंशियारी के पास स्थित है।
अब यहाँ पर चमोली में देखेंगे आप, चमोली में एक इम्पोर्टेंट है जो कि आपको देखने को मिलेगा, जो माना गांव है चमोली का। ये उत्तराखंड का अंतिम गांव भी माना जाता है माना गांव। और माणा एक दर्रा भी स्थित है जो कि चमोली जनपद में स्थित है, तो इसी वजह से आप यहाँ पर इसको ध्यान में रख सकते हैं। तो वसुंधरा Waterfall अगर आप बोलेंगे तो चमोली जनपद में इसका राइट आंसर होगा। कार्बेट फॉल, जैसे कि कार्बेट नेशनल पार्क का नाम से ही ये जाना जा सकता है, तो ये नैनीताल ज़िले में स्थित है जो कि रामनगर में ही स्थित है, ठीक है। और वैसे देखा जाए जो कार्बेट नेशनल पार्क है वो किस ज़िले में फैला हुआ है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करना। तो कार्बेट नेशनल पार्क का आप यहाँ पर देखेंगे तो दो ज़िलों में फैला है, एक तो नैनीताल और दूसरा कौन सा ज़िला है उस ज़िले को आपने यहाँ पर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। अगला देखेंगे वुडलैंड Waterfall. वुडलैंड Waterfall आप यहाँ पर देखेंगे नैनीताल मार्ग में स्थित है, नैनीताल ज़िले में। और थर्टीनथ देखेंगे यहाँ पर ढुकने Waterfall, ये है अल्मोड़ा नैनीताल मार्ग पर ढुकने Waterfall. और यहाँ पर आप देखेंगे चौदहवा बाराती राव Waterfall, ये है हल्द्वानी रामनगर मार्ग पर आप देखेंगे तो इसको तो बाराती राव Waterfall देखने को मिलेगा। रुद्रधारी Waterfall इंपॉर्टेंट है, कौसानी अल्मोड़ा में स्थित है ये। और वाट लास्ट है आपका भालूगाड़ Waterfall जो कि नैनीताल ज़िले में स्थित है। मुक्तेश्वर नामक आपने स्थान सुना होगा जहाँ पर आई वी आर आई है, उसी के आसपास में ये भालूगाड़ Waterfall स्थित है। तो ये थे इंपॉर्टेंट Waterfall जो कि 16 Waterfall थे उत्तराखंड के इंपॉर्टेंट, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो थैंक यू सो मच, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा, और टेलीग्राम में यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर से आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। तो थैंक यू सो मच.